Welcome to my channel R R J Amit YT. तो कैसे हैं आप लोग? अब मैं लेके आ गया आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो कि OBS यानी कि ओपन ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर का पूरा का पूरा सेटिंग कैसे करते हैं, कैसे स्ट्रीम करते हैं, क्या क्या सेटिंग उसमें करना पड़ता है, bitrate क्या रखना पड़ता है आपको स्ट्रीम के करने के लिए यूट्यूब या Facebook पे, इन सब की डिटेल्स एक एक चीज़ मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो बने रहिए हमारे साथ और शुरू करते हैं। तो सबसे पहले OBS क्या है? OBS एक ओपन ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर है जिससे कि आप लोग लाइव कर सकते हैं YouTube पे, Facebook पे और बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे। तो सबसे तो पहला क्वेश्चन कि हम OBS डाउनलोड कैसे करें? तो OBS डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, कोई भी क्रोम ब्राउज़र खोलना है, आपको यहाँ पे टाइप करना obsproject.com, आपको ये वेबसाइट मिल जाएगा। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसको खोल के और आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना, आपको विंडोज़ के लिए चाहिए, मैक के लिए चाहिए, लाइनक्स के लिए चाहिए। तो हम यहाँ पे विंडोज़ यूज़ करते हैं मोस्ट प्रोबेबली, तो विंडोज़ पे क्लिक करना है और ये ऑटो डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे स्टार्ट डाउनलोड करना है, स्टार्ट डाउनलोड हो जाएगा। हालांकि मैं डाउनलोड कर चुका हूँ और डाउनलोड करने के बाद मैं इंस्टॉल भी कर चुका हूँ। इंस्टॉल प्रोसेस बहुत ईजी है, ठीक है। इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद अगर आप फर्स्ट टाइम ओपन कीजिएगा तो आपको कुछ इस टाइप का दिखेगा, ठीक है। OBS इसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा फर्स्ट टाइम ओपन के लिए। यहाँ पे आपको एक सीन वन लिखा रहेगा, उसके अलावा ये सब चीज़ें बंद रहेंगी, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको एक OVERLAY चाहिए। पूरा OBS को सेटअप करने के लिए एक OVERLAY चाहिए। OVERLAY पर आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में एक गूगल ड्राइव का। वहाँ पे मैं कुछ बीस तीस OVERLAY का पैक मैं आप अपलोड किया हूँ, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं आपको जो चाहिए, ठीक है। तो वो लोग OVERLAY डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पे इधर गया, जैसे कि देखिए ये वाला OVERLAY है मेरे पास, ये मैं यूज़ करता हूँ फ़िलहाल। इसमें आप लोग को बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाते हैं, बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाते हैं। आपको बेसिकली चाहिए क्या, ये स्टार्ट वाला चाहिए, पॉज वाला चाहिए, एंड वाला चाहिए और इंटरमिशन चाहिए। ये सब का आपको ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं इन सबों को, ठीक है। इन सबों को आप यूज कर सकते हैं चाहो तो, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं इसलिए मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये इस टाइप का OVERLAY आपको बहुत सारा OVERLAY मिल जाएगा, बहुत सारा। मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन से गूगल ड्राइव का, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो करना है क्या, सबसे पहले आप अपना ये OBS खोलिए। OBS खोलने के बाद जो सबसे पहले यहाँ जो टेस्ट दे रहा है ना, ये अगर आप इंस्टॉल कीजिएगा तो यहाँ पे सीन वन लिखा रहेगा, ठीक है।
तो करना क्या है कि यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करना है, एक सीन डालना है कोई भी, मान लीजिए कि मैं डालता हूँ स्टार्ट, ठीक है, स्टार्ट डाल दूंगा, ओके हो गया। उसके बाद एक और ऐड कीजिए इन गेम, ठीक है, सॉरी इन गेम, फिर डाल देता हूँ पॉज, फिर एक और डाल देता हूँ एंड। ये हो गया। बेसिकली इसका ज़रूरत नहीं है तो इसको हम लोग डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, ये स्टार्ट हो गया, इन गेम हो गया, पॉज हो गया और एंड हो गया। तो ये मैं कम से कम ये चार सीन आपको क्रिएट करना है सबसे पहले। इस पर प्लस पे क्लिक कीजिएगा और सीन आप ऐड करते जाइएगा अपने हिसाब से, ठीक है। तो स्टार्ट हो गया, इन गेम हो गया, पॉज हो गया और एंड हो गया। तो सबसे पहले स्टार्ट पे जाना है, ठीक है, स्टार्ट पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे कीजिए प्लस पे क्लिक और ऐड सोर्स में आपको यहाँ पे मीडिया सोर्स करना है, ठीक है। मीडिया सोर्स इधर गया, हाँ देखिए यहाँ पे मीडिया सोर्स का ऑप्शन है ना, तो मीडिया सोर्स पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे कुछ भी डाल दीजिए, स्टार्ट वन, जो भी आपको नाम डालना है, ठीक है, ओके। और फिर यहाँ से ब्राउज कीजिए, ठीक है, ब्राउज कीजिए आप, अगर आप कहाँ रखे हैं, मैं रखा हूँ ये ई में गेम चैनल इंट्रो OVERLAY और ये स्टार्ट वाला, ठीक है, ये स्टार्ट वाला सेलेक्ट कर दीजिए, ओके कर दीजिए। और हाँ, ये लूप वाला ऑप्शन ज़रूर ऑन रखिएगा, ठीक है, ये जो लूप का ऑप्शन दे रहा है ना, इस पर ज़रूर टिक करके रखिएगा। लूप से क्या होता है ना कि ओके करता फिर बताता हूँ। देखिए ये आपका आ गया। अब लूप से क्या होगा कि ये जब तक आप सीन चेंज नहीं कीजिएगा स्टार्ट से इन गेम तक, तब तक ये चलते रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये जो क्लिप है ना, ये जस्ट एज अ एक वीडियो क्लिप है, ठीक है। इसको अगर लूप नहीं रखिएगा तो जो भी है, मान लीजिए दस सेकंड का या फिर बीस सेकंड का है, वो उतना चलने के बाद फिर रुक जाएगा, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो आपको करना क्या है कि इसको लूप कर देना है कि ये जब तक आप इसको चेंज नहीं कीजिएगा चलते रहेगा। देखिए यहाँ पे ये नौ सेकंड का ये क्लिप है और ये बार बार चलते रह रहा है, ठीक है। जब तक आप इसको इन गेम अगर नहीं आएगा तब तक ये चलते रहेगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है कि आपको इसमें एक बैकग्राउंड म्यूजिक डालना है। अगर आपके पास है तो कोई भी आप एन सी एस से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई भी नॉन कॉपीराइट सॉन्ग, कोई भी आपको जो पसंद आए। मेरे पास मैं फ़िलहाल यूज़ करता हूँ अभी एक, मैं बताता हूँ। इस पर क्लिक, ऐड पे क्लिक कीजिए, फिर से मीडिया सोर्स, फिर से कोई म्यूजिक टाइप कर दीजिए, ओके, फिर से लूप में, फिर से ब्राउज।
और देखिए ये वाला मैं बेन साउंड का यूज़ करता हूँ। तो इस पर आपको फिर से ओपन कर लेना, लूप पे क्लिक रखना है और ओके कर देना। तो इससे क्या होगा कि अब आप देखिए यहाँ पे ये म्यूज़िक वाला जो मैं फ़ाइल ऐड किया हूँ, यहाँ पे आपको इसमें स्टार्टिंग में आपको डेस्कटॉप ऑडियो और माइक नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसको ऑफ कर दीजिएगा। आपको सिर्फ क्या चाहिए, स्टार्ट वाला ये जो सोर्स है इसका, तो इसमें तो कोई ऑडियो है नहीं तो ज़रूरत नहीं, इसका भी ऑफ कर दीजिएगा। बस म्यूज़िक स्टार्टिंग में म्यूज़िक होना चाहिए। म्यूज़िक का वॉल्यूम आप एडजस्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से, ठीक है। एक बार आप टेस्ट स्ट्रीम कीजिएगा, उसमें देख लीजिएगा आपको म्यूज़िक कितना रखना है, उस हिसाब से आप ये म्यूज़िक वाला आप कम ज़्यादा कर सकते हो। हालांकि मैं प्रेफर करूँगा कि कम ही रखिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि और हर म्यूज़िक पे अलग अलग साउंड आपको सेट करना पड़ेगा, क्योंकि मेरा जो म्यूज़िक है ये थोड़ा सा लाउड है, तो इसके लिए मैं थोड़ा कम सेट करता हूँ, ठीक है। आपका जो भी म्यूज़िक यूज़ करोगे तो वो आपका कम हो सकता है। तो ये होने के बाद देखिए यहाँ पे आपको ट्विटर, यूट्यूब और इंस्टा आईडी आपको ब्लिंक हो रहा है, जो आपको डालना है अपने ऊपर से। तो उसको लिए क्या करना है कि आपको प्लस पे क्लिक करना है, टेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं ट्विटर डाल देता हूँ, ट्विटर, ओके। और यहाँ पे कुछ भी, जैसे कि मेरा Insta, just just an example, at the rate R R G Amit Y T, ठीक है। इसका फॉन्ट आप यहाँ से चेंज कर सकते हो जो आपको फॉन्ट चाहिए। और यहाँ से आप रेगुलर इटैलिक कैसा चाहिए, यहाँ से आप साइज चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। स्ट्राइक अगर चाहिए आपको तो स्ट्राइक भी मिल जाएगा, अंडरलाइन चाहिए तो अंडरलाइन में अभी ऑप्शन मिल जाएगा, इसको सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आप कलर इसका चेंज कर सकते हो, कौन सा कलर चाहिए, सेलेक्ट पे क्लिक करो, ब्लू, ग्रीन, जो कलर चाहिए, रेड चाहिए, ग्रीन चाहिए, मैं ग्रीन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ओके कर लेता हूँ। और ये हो गया ऊपर। अब देखिए ये बहुत बड़ा है तो इसको छोटा कीजिए, आप फुल करके उसको एकदम छोटा कीजिए और इसको सेट कर दीजिए कुछ इस तरह, ये हो गया। इसी तरह आप इसका भी यूट्यूब का भी आप चाहो तो यूट्यूब का भी सेलेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे ऐड कर सकते हो। टेक्स्ट में जाना, फिर से यहाँ पे वाई टी डाल दीजिए, जो भी आपको नाम डालना है डाल दीजिए। फिर यहाँ पे R R G Amit Y T, अपने हिसाब से आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए, ओके कर लीजिए, ये आ जाएगा। आप कैपिटल स्मॉल आप देख लीजिएगा, मैं जस्ट एन एग्जांपल बता रहा हूँ आपको।
ये हो गया। कलर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। और फिर से आपको इंस्टा चाहिए तो इंस्टा के लिए भी वैसे टेक्स्ट पे क्लिक करो, इंस्टा, ओके। यहाँ पे डाल दीजिए जो भी डालना है आपको, R R G Amit Y T, ठीक है, ओके। कलर सेलेक्ट कर लीजिए, इसको छोटा कर लीजिए, ठीक है। ये ऐसा हो गया, ये आपका स्टार्टिंग। अगर आप स्ट्रीम यहाँ पे स्टार्ट स्ट्रीमिंग पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस टाइप का फर्स्ट स्टार्टिंग होगा, ठीक है। ये होने के बाद इसमें आप अपना कलर वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी होगा, म्यूजिक, अपना म्यूजिक सेलेक्ट कर लेना। ये होने के बाद अब हम चलते हैं गेम की तरफ, ठीक है। इन गेम चलना है तो इन गेम पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे सबसे पहले आपके पास दो ऑप्शन होगा, ठीक है। अगर गेम खेल रहे हो तो एक होता है डेस्कटॉप कैप्चर, एक होता है गेम कैप्चर, ठीक है। दो ऑप्शन होता है। गेम कैप्चर मतलब कि कोई एक स्पेसिफिक गेम, ठीक है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, देखिए डिस्प्ले कैप्चर और game capture. Display capture means अगर डिस्प्ले कैप्चर आप ऐड करते हो, ठीक है, तो आपके डिस्प्ले पे जो भी आएगा, ठीक है, जो भी आएगा सब चीज़ आपको दिखेगा। और गेम कैप्चर से क्या होता है कि अगर आप गेम कैप्चर पे जाके पबजी अगर ऐड करते हो, पबजी मोबाइल या फिर मतलब गेम लूप या पबजी जो भी हो, या फिर कोई भी गेम हो, पबजी पीसी हो, पबजी लाइट हो, अगर वो आप ऐड करते हो यहाँ से गेम कैप्चर में जाके, तो जब तक वो एप्लीकेशन खुलेगा नहीं तब तक वहाँ पे शो नहीं करेगा। तो मैं बेसिक बेसिकली मैं प्रेफर करता हूँ डिस्प्ले कैप्चर। आप गेम कैप्चर भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर कर दीजिए और कुछ भी डाल सकते हो नाम इसका, गेम या फिर स्क्रीन, ठीक है, गेम स्क्रीन, ओके। तो ये आपका आ गया, आप जो आपका resolution है वो resolution आ गया। यहाँ पे कर कैप्चर कर्सर ये रखे रहना, ठीक होना चाहिए, और ओके। तो ये आपका देखो डेस्कटॉप का जो है वो आ गया यहाँ पे। इसके बाद इसमें आपको बहुत सारा चीज़ ऐड कर सकते हो, जैसे कि सब्सक्राइबर अलर्ट, यहाँ पे सब्सक्राइबर गोल, बहुत सारे चीज़ ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से आपको जो चाहिए। या फिर एक और ऑप्शन बताता हूँ, यहाँ पे आप मीडिया सोर्स पे जाओगे, ठीक है, मीडिया सोर्स कुछ भी डाल दो, ठीक है, नाम आप कुछ भी डाल सकते हो पर आपको समझ में आना चाहिए वो नाम। ब्राउज पे गए, वुल्वरीन पे गए, और जैसे कि मुझे जस्ट इमेजिन मुझे टॉप पे ये डालना है, ठीक है, तो देखो ये आपका टॉप पे आ गया। हाँ, इस पे भी आपको लूप पे क्लिक करना है, ठीक है, क्योंकि ये एक छोटा सा भी एक वीडियो क्लिप टाइप का है, तो ये मूव दस कितने का नौ सेकंड का है ना, नौ सेकंड के बाद ये अपने आप बंद हो जाएगा अगर आप लूप पे नहीं रखोगे तो। अगर आप लूप पे रखोगे तो ये ऐसे चलते ही रहेगा।
और कभी भी देखो ये जो डिस्प्ले कैप्चर है ना, ये सबसे नीचे होना चाहिए। इसके बाद आप जो भी ऐड करोगे ना इसके ऊपर, इन द सेंस कि देखो ये चीज़ें जो है डिस्प्ले कैप्चर जो मैं ये OVERLAY में ऐड किया हूँ, अगर इसको यहाँ से पुल करके नीचे कर दूँ तो वो डिस्प्ले के नीचे चला जाएगा, आपको नहीं दिखेगा। तो कभी भी जो गेम स्क्रीन है ना ये, इसको हमेशा ये नीचे होना चाहिए। और जितना भी चीज़ें आप ऐड करोगे, जैसे सब्सक्राइबर गोल, अलर्ट, जितना भी चीज़ ऐड करोगे इसके ऊपर ही होना चाहिए, गेम के ऊपर होना चाहिए, तब आपके स्क्रीन पे आएगा, नहीं तो वो पीछे बैकग्राउंड में रहेगा जो आपको दिखेगा नहीं। जैसे कि अगर मेरे इस चैनल पे अगर आप लाइव स्ट्रीम देख रहे होगे तो यहाँ पे आपको नीचे में मिलता है सब्सक्राइबर गोल, यहाँ पे आपको अलर्ट मिलता है, सॉरी यहाँ पे मिडिल में आपको अलर्ट मिलता है, और यहाँ नीचे में जो रिसेंट सब्सक्राइबर है उसका नाम दिखता है। तो वो सब कैसे सेट करना वो सब मैं आपको छोटे छोटे क्लिप में दूंगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा अगर उसको मैं शूट करने गया तो। उसके बाद आपको पॉज स्क्रीन करना है। पॉज स्क्रीन में क्या करना है आपको, इसमें फिर से मीडिया सोर्स में जाना है। मीडिया सोर्स में आपको कोई भी नाम डाल दीजिए, ओके कर दीजिए, लूप पे क्लिक कर दीजिए, फिर ब्राउज पे जाइए। यहाँ पे देखिए पॉज स्क्रीन है, पॉज पे क्लिक कीजिए, देखिए ये हो गया पॉज। अब देखिए यहाँ पे फिर से नाम डालना है ना, सेम चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या कीजिए, स्टार्ट में जाइए, यहाँ से इंस्टा वाला है, इसको पे राइट क्लिक कीजिए और ऑप्शन होगा कॉपी, कॉपी फिल्टर नहीं, कॉपी, जस्ट कॉपी, कॉपी पे क्लिक कीजिए, पॉज वाले पे आइए, यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए, पेस्ट डुप्लीकेट, डुप्लीकेट पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे आ गया आपको, ठीक है। वैसे ही इस दूसरा वाला भी, तो देखिए ये आपका हो गया। उसके बाद आपको अगर इसमें म्यूज़िक ऐड करना है तो आप म्यूज़िक ऐड कर सकते हो। माइक आपको ओपन रखना है कि नहीं रखना है आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हो, ठीक है। वैसे पॉज में तो माइक कोई ऑन रखता नहीं है, मेरा बंद है, तो माइक ऑफ कर दीजिए। ये डी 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 इसका ज़रूरत नहीं है, इसको भी म्यूट कर दीजिए। इसमें अगर आपको म्यूज़िक ऐड करना है तो उसके लिए आप प्लस पे जाइए, अपना मीडिया सोर्स कुछ भी म्यूज़िक वगैरह जो डालना है आपका नाम डाल सकते हो। ओके करना है, लूप पे क्लिक करना है, पॉज पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं ये वाला अगर डालता हूँ तो इसके डाल दूँगा म्यूज़िक, ओके कर दूँगा, ये म्यूज़िक का आ जाएगा नीचे। देखिए ये वाला, इसको वॉल्यूम अपना कम कर दूंगा मैं। ये हो गया मेरा पॉज स्क्रीन। उसके बाद आप एंड स्क्रीन पे जाओ, तो एंड स्क्रीन के लिए भी वैसे सेम प्लस पे क्लिक करना है, ठीक है। प्लस पे क्लिक करने के बाद आप फिर से मीडिया सोर्स, मीडिया सोर्स, फिर कुछ भी नाम डाल दीजिए, ओके, लूप, ब्राउज, इंट्रो यहाँ पे एंडिंग पे क्लिक करना है, लूप ऑन रहना है, हमेशा लूप ऑन रहेगा। ओके ओके, ये हो गया। इसके लिए भी फिर से वही सेम चीज़ यहाँ से कॉपी करना है। अब देखो यहाँ पे क्या हो गया, तीनों एक ही जगह हो गया, तो आप इसको मूव कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। आपको सेट करना है जो वो अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो। इसमें फिर से अगर म्यूज़िक डालना है तो इसमें फिर राइट क्लिक करना है, मीडिया सोर्स, फिर जो भी नाम डालना है आप अपने हिसाब से नाम डाल दीजिए, ओके कर दीजिए, लूप ऑन रखिएगा, ब्राउज पे क्लिक कीजिए, अपना जो भी म्यूजिक है म्यूजिक सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। इसमें भी आपको इसका ज़रूरत नहीं है, इसको ऑफ कर दीजिए और म्यूज़िक को वॉल्यूम थोड़ा कम कर दीजिए, ठीक है। तो अपना म्यूज़िक वॉल्यूम थोड़ा कम कर दीजिए और ये हो गया सेटअप का starting, in game, pause, ending, ये आपका सेट हो गया, ठीक है। इसके अलावा अगर आप फेस कैम करते हैं तो इंटरमिशन एक और ऐड कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि intermission, M I S S I O N, intermission जो भी है, इंटरमिशन आप सेलेक्ट कर सकते हो पॉज के बीच में, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है कि इसमें फिर जाना है मीडिया सोर्स, इंटर जो भी हो, ओके, लूप, ब्राउज, इंटरमिशन का आपका ये वाला OVERLAY आएगा। इसमें देखिए कि इसमें आपका फेस कैम होगा राइट साइड वाले में और यहाँ पे आपका चैट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फेस कैम ऐड करना पड़ेगा और यहाँ पे चैट ऐड करना पड़ेगा उसके लिए। और नीचे फिर से जो नेम है यहाँ पे आपका ट्विटर, यूट्यूब और इंस्टा, वो आप जैसे मैं बताया था कि यहाँ से आप तीनों सेलेक्ट करके कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो इस वाले सीन में आके। और पेस्ट करने के बाद अपने हिसाब से इसको साइड एडजस्ट कर लेना, जो भी हो अपने हिसाब से यहाँ साइड एडजस्ट कर लीजिए। साइड एडजस्ट करने के बाद यहाँ पे आप फेस कैम ऐड कर सकते हो, ठीक है। फेस कैम ऐड करने के लिए यहाँ प्लस पे क्लिक करना है, ठीक है। और फिर अब video capture device, video capture device पे जाइएगा, कुछ भी डाल दीजिए, फेस कैम एफ सी, ओके। आपका यहाँ से फेस कैम का डिवाइस सेलेक्ट करना पड़ेगा, कौन सा डिवाइस यूज़ कर रहे हो, क्या यूज़ कर रहे हो, फिर ओके कीजिएगा और वो आ जाएगा एक यहाँ पे, उसको आप सेलेक्ट करके इसमें मर्ज कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन फेस कैम के लिए आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा साइज, और यहाँ पे चैट ऐड करना पड़ेगा आपको, ठीक है। चैट के लिए क्या करिएगा कि आप खोल लीजिएगा अपना यूट्यूब चैनल, जो भी आपका यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब चैनल खोल लीजिए। यूट्यूब चैनल खोलने के बाद वीडियोस पे जाइए, लाइव पे जाइएगा ना, लाइव कंट्रोल पैनल, आपको लाइव कंट्रोल पैनल में जाना है। हाँ, ये चैट आ गया ना, इस पर क्लिक करना है, पॉप आउट चैट, और ये वाला जो लिंक है ना इसको करना है कॉपी यहाँ से, फिर इसको बंद कर दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। और खोलिए ब्राउज़र, इस पर क्लिक कीजिए प्लस पे, प्लस पे क्लिक करने के बाद ब्राउज़र सोर्स पे क्लिक करना, यहाँ पे चैट, ओके। यहाँ पे यूआरएल में आपका चैट का यूआरएल देना है, कंट्रोल वी। resolution सेट कर लीजिए अपने हिसाब से, मेरा one zero eight zero by one nine two zero या फिर जो भी अपने हिसाब से resolution आप सेट करके ओके कर दीजिए। ये आपका आ जाएगा चैट का, और फिर बाद में आप इसको अपने हिसाब से चैट सेट कर सकते हो। और ये इसको ऐसा कुछ एडजस्ट कर दीजिएगा, तो जब भी आप स्ट्रीम कीजिएगा ना तो यहाँ पे आपका चैट दिखने लगेगा, ठीक है। जो भी चैट आपको आपके सब्सक्राइबर भेज रहे हैं तो यहाँ पे आपका चैट दिखने लगेगा, यहाँ पे आपका फेस कैम हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया कि OVERLAY हम कैसे सेट करते हैं। अब स्ट्रीम कैसे करते हैं इसके लिए मैं बता रहा हूँ। सेटिंग में जाना है स्ट्रीम करने के लिए सबसे पहले, और ये मैं बेसिक सेटिंग बता रहा हूँ, ठीक है, कोई एडवांस सेटिंग नहीं बता रहा आपको, सारा चीज़ बेसिक और जीरो लेवल से मैं बता रहा हूँ कि आप कैसे कैसे कर सकते हो। फिर आपको जाना है स्ट्रीम पे, यहाँ से आपको पहला जो सर्विसेज है, सर्विसेज में अगर आप youtube पे स्ट्रीम करना चाहते हैं, Facebook पे स्ट्रीम करना चाहते हैं, या फिर री स्ट्रीम से स्ट्रीम करना चाहते हैं यहाँ पे, तो वो आप प्लेटफॉर्म सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप youtube पे सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ, तो यहाँ पे youtube सेलेक्ट कर लीजिए, इसको छेड़ना नहीं है। यहाँ पे आपको स्ट्रीम की डालना है, ठीक है। स्ट्रीम की डालने के लिए यहाँ पे गेट स्ट्रीम की पे क्लिक कर सकते हो आप, ठीक है। और नहीं तो दूसरा ऑप्शन क्या है कि अपना यूट्यूब चैनल खोल लीजिए, ठीक है, यूट्यूब चैनल खोल लीजिए यहाँ से। जस्ट मेरा यूट्यूब चैनल है आरजे अमित वाईटी, इसको खोल के यहाँ पे गो लाइव पे क्लिक कीजिए, ठीक है। गो लाइव पे क्लिक करने के बाद वेट कीजिए थोड़ा सा, नेट के स्पीड के ऊपर डिपेंड करेगा। हाँ, तो यहाँ पे आपको ये स्ट्रीम की मिलेगा, ठीक है। स्ट्रीम की इसको करना है कॉपी। ये स्ट्रीम की किसी को शेयर नहीं कीजिएगा, ये बहुत कॉन्फिडेंशियल होता है, इसलिए इसको आप कीजिए कॉपी। यहाँ से कॉपी पे क्लिक कीजिए और यहाँ सेटिंग में, अबे यार।
आपको करना है सेटिंग पे क्लिक, आपको आपको करना है सेटिंग पे क्लिक। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद स्ट्रीम में जाना है और यहाँ पे इसको डिलीट करके कंट्रोल वी और अप्लाई। ये आपका सेटिंग स्ट्रीम की सेट हो गया। अगर आप Facebook पे करना चाहते हो तो वैसे ही सेम चीज़ यहाँ Facebook पे क्लिक कीजिएगा, Facebook का स्ट्रीम की वहाँ मिलेगा आपको, उसको ला के यहाँ पेस्ट कर दीजिएगा और अप्लाई कर दीजिएगा। ये हो गया मैं स्ट्रीम की। इसके बाद क्या करना, आउटपुट पे जाना है, ठीक है। आउटपुट में आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप सिंपल ही यूज़ करो, आपको एडवांस में जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल बेस्ट होता है, ठीक है, सिंपल बेस्ट होता है, सिंपल यूज़ करो। BITRATE, यहाँ पे वीडियो बिट BITRATE सबसे मेन टॉपिक है कि वीडियो BITRATE कितना रखना है आपको। तो वीडियो BITRATE के लिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे अगर आप खोलिएगा YouTube का जो रिकमेंडेड बिट BITRATE जो दिया दिया जाता है, रिकमेंड किया जाता है यूजर्स को, तो यहाँ पे देखिए अगर आप टू टू फोर्टी पी पे पिक्सल पे टू फोर्टी पिक्सल पे अगर आप स्ट्रीम करना चाहते हैं तो BITRATE आपका three hundred to seven hundred Kbps होगा, ठीक है। अगर थ्री सिक्सटी पे करना चाहते हैं तो आपका four four hundred to ten thousand Kbps. वैसे यहाँ पे अलग अलग resolution है, फोर एटी पी के लिए five hundred to two thousand Kbps, seven twenty के लिए करना चाहते हैं तो fifteen hundred to four thousand Kbps, seven twenty पे अगर करना चाहते हैं तो two thousand two hundred to six thousand Kbps, one eighty P पे करना चाहते हैं तो three thousand to six thousand Kbps आपको होना चाहिए। और अगर आप वन एट्टी पी पे करना चाहते हैं सिक्सटी FPS पे तो four thousand five hundred to nine thousand Kbps. ये रिकमेंडेड FPS है, ठीक है। अलग अलग resolution के लिए अलग अलग BITRATE आपको सेट करना पड़ेगा। पर ये जो 51,000 या जो भी दे रहा है, ये जो 4,500 दे रहा है, ये आपको कैसे पता करना है? अब मान जस्ट एन एग्जांपल, अगर मान लीजिए कि आपका नेट 50 Mbps है, तो 50 Mbps का ये मतलब तो नहीं है ना कि 50,000 Kbps, वैसा तो नहीं होगा। आपको करना क्या है कि जो भी आपका 50 Mbps है ना, तो उसको आप डिवाइडेड बाई फोर कीजिए, ठीक है। डिवाइड बाई फोर अगर 50 हो कीजिएगा तो आपको आएगा कुछ 12,000 के आसपास, ठीक है। 12,000 आएगा तो उससे थोड़ा कम, ठीक है, 12,000 आ रहा है तो जैसे देख लीजिए यहाँ पे 4,500 टू 9,000 का ये जो रेंज दिया हुआ है, तो इसके नियर अबाउट आपका ट्वेल्व थाउजेंड आ रहा है। तो इसका मतलब कि आपका जो फिफ्टी एम बी पी एस का स्पीड है वो one eight one zero eight zero pixel पे सिक्सटी एफ पी एस पे आप स्ट्रीम कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका फिफ्टी एम बी पी एस है तो जितना अगर स्पीड है, जैसे कि हंड्रेड एम बी पी एस स्पीड है तो उसको डिवाइडेड बाई फोर करना है, ठीक है। डिवाइडेड बाई फोर तो कितना आएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अगर आपका हंड्रेड एम बी पी एस है तो आप वन जीरो फोर जीरो या फिर फोर के पे आप स्ट्रीम कर सकते हो। पर मैं बोलूँगा अगर आपका नेट स्पीड लो लेटेंसी है, आपका मतलब नेट का नेट स्पीड अगर आपका कांस्टेंट है तो आप वन एटी पी के लिए one zero eight zero, ten eighty P के लिए आप टेन थाउजेंड मैक्स टू मैक्स रख सकते हैं, ठीक है, मैक्स टू मैक्स अगर आपका fifty M B P S speed है तो। अगर आपका hundred M B P S speed है तो उसको आप ट्वेल्व थाउजेंड कर सकते हैं, फिफ्टीन तक कर सकते हैं, पर उससे ज़्यादा नहीं चाहिएगा। तो अगर आपका fifty M B P S speed है तो आप नाइन थाउजेंड से ऊपर नहीं जाना, nine thousand max to max आप टेन थाउजेंड डाल सक डालिएगा। टेन थाउजेंड से अगर ऊपर जाएगा तो आपका स्ट्रीम लैग करने लगेगा। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप मैक्स टू मैक्स टेन थाउजेंड आप यूज कर सकते हैं। ये वीडियो बिट रेट का सिलेक्शन है। मैं यहाँ पे सेटिंग में जाइए, आउटपुट में जाइए, नाइन थाउजेंड देखिए यहाँ मैं सेलेक्ट किया हूँ, यहाँ मैं नाइन थाउजेंड सेलेक्ट किया हूँ। यहाँ पे इनकोडर के लिए अगर आप आपका अच्छा पीसी है तो हार्डवेयर इनकोडर डाल सकते हैं, ग्राफिक्स अच्छा है, अगर नहीं है तो फिर सॉफ्टवेयर इनकोडर। इसको आपको छोड़ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, बस जैसा है वैसे ही रहने दीजिएगा, ठीक है। ऑडियो बिट रेट वन सिक्सटी और यहाँ पे आपको recording का ऑप्शन है। अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो किस लोकेशन पे सेव करना है वहाँ से आप ब्राउज कर सकते हैं, आप कहाँ सेव करना चाह रहे हैं। और recording क्वालिटी कैसा चाहिए, जैसा कि आप स्ट्रीम कर रहे हैं जिस लेवल पे उस लेवल पे चाहिए तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो, उससे अच्छा चाहिए, लो क्वालिटी का चाहिए, जो क्वालिटी का चाहिए उस पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेम एज स्ट्रीम, एम के वी कौन से फाइल में चाहिए, एम के वी में चाहिए, एम एम पी फोर में चाहिए, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप एम के वी ही यूज कीजिए, वो ज़्यादा बेहतर होता है। ऑडियो में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, जैसा है वैसे ही सेट रहने दीजिएगा। अगर आप माइक अलग से यूज कर रहे हैं तो यहाँ से आप माइक सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए मैं माइक माइक्रोफोन यूज कर रहा हूँ, यूएसबी कंडेंसर माइक्रोफोन, तो मेरा ये सिलेक्टेड है। अगर आप नॉर कोई और माइक यूज कर रहे हैं तो कोई और नाम आएगा वहाँ पे, उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा आप माइक माइक के लिए। उसके अलावा इसमें आपको कोई चेंज नहीं करना है। वीडियो bitrate देख लीजिए, ये बेस जो resolution है ना, बेस resolution, ये आपका डिस्प्ले का resolution है, आपका मॉनिटर का resolution है, ठीक है। वन जीरो एट जीरो पे।
वन ज़ीरो एट ज़ीरो आपका मॉनिटर का resolution है। ये आउटपुट resolution आपको कितना चाहिए यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। वन ज़ीरो एट ज़ीरो चाहिए, एट ट्वेंटी चाहिए, सेवन ट्वेंटी चाहिए, फाइव फोर्टी चाहिए, फाइव एट्टी चाहिए, तो उस हिसाब से आप resolution सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मैं वन ज़ीरो एट ज़ीरो resolution पे स्ट्रीम करता हूँ, तो मैं वन ज़ीरो एट ज़ीरो सेलेक्ट किया हूँ। यहाँ पे आपको एफ पी एस लेवल सेलेक्ट करना है कि सिक्सटी एफ पी एस पे करना चाहते हो कि थर्टी एफ पी एस पे करना चाहते हो या फिर उससे कम में करना चाहते हो। मैं सिक्सटी एफ पी एस पे करता हूँ तो सिक्सटी एफ पी एस सेलेक्ट कर लेंगे और ओके कर देंगे। इसके अलावा आपको कुछ भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। ये बस एक बेसिक सेटिंग है, बेसिक ट्यूटोरियल है कि किस कैसे कैसे आप सेट कर सकते हो। हाँ, अगर आपका स्ट्रीम लैग कर रहा हो, अगर वो बोल रहा है की फ्रेम कम करने के लिए, तो की फ्रेम का आपको ऑप्शन कहाँ मिलेगा? आपको सेटिंग खोलना है, आउटपुट में जाना है, इसको एडवांस में जाना है, यहाँ पे स्ट्रीम पे क्लिक करना और ये की फ्रेम टू रखना है, ठीक है, टू से ज़्यादा नहीं रखना, टू रखना है की फ्रेम, ठीक है। अप्लाई कर दीजिए, फिर यहाँ सिंपल सेलेक्ट कर लीजिए, अप्लाई कर दीजिए, ओके कर दीजिए। ये हो गया आपका बेसिक सेटअप। तो ये स्टार्टिंग हो गया आपका, ये हो गया इन गेम, ये आपका हो गया इंटरमिशन। अगर आप फेस कैम करते हो तो यहाँ पे आपका चैट आएगा, यहाँ पे फेस कैम आ जाएगा। ये आपका पॉज, अगर पॉज स्क्रीन आप डालना चाहते हो तो बीच में पॉज कर लेना। यहाँ पे एंड, यहाँ पे एंड स्क्रीन। हाँ, और एक और चीज़ आपको मैं बताता हूँ, अगर आप अगर आप सिंगल पीसी यूजर हो, ठीक है, सिंगल पीसी यूजर, अगर एक ही पीसी मॉनिटर आपके पास है, डुअल मॉनिटर नहीं है, तो आपको अगर इन गेम से डायरेक्ट इंटरमिशन पे शिफ्ट करना है या फिर इन गेम से आपको पॉज पे शिफ्ट करना है, तो उसके लिए आप एडवांस की सेट कर सकते हो। तो वो कैसे होगा? तो उसके लिए आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको हॉटकी में जाना है। हॉटकी में जाने के बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है, ठीक है, ये सबसे पहले स्टार्ट स्ट्रीम, ये सब आप जो भी की चाहते हो तो वो आप कर सकते हो। एंड स्क्रीन देखिए, स्विच टू सीन, अगर आप किसी भी सीन पे हो, अगर आपको एंड में पहुंचना है, ठीक है, तो कोई भी की सेलेक्ट कर लो, एफ सेवन, एफ सेवन अगर दबाओगे तो डायरेक्ट एंड स्क्रीन पे चले जाओगे। इन गेम में जाना है तो मान लो एफ फाइव में दबाता हूँ, एफ फाइव दबाता हूँ, एफ सेवन। इंटरमिशन में जाना है तो कोई भी की आपको जैसे एफ नाइन में कर दिया, तो इस टाइप से आप इसको अप्लाई करके ओके कर सकते हो। तो जैसे इन गेम हो, एफ फाइव दबाया तो ये तो आगे, एफ सेवन दबाया, देखिए मैं इन गेम हूँ और एफ सेवन दबा रहा हूँ तो डायरेक्ट ये एंड स्क्रीन पे चला जा रहा है। एफ फाइव दबा रहा हूँ तो ये आपका डायरेक्ट इन गेम आ रहा है। देख रहे हो, मैं माउस टच नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ एफ सेवन एफ फाइव।
एफ नाइन प्रेस कर रहा हूँ तो इंटरमिशन, इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये था एक OBS का छोटा सा बिगनर्स के लिए सेटअप टूर, OBS को कैसे सेटअप करते हैं, OBS को क्या BITRATE डालते हैं। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा ताकि ताकि वो भी अगर फ्यूचर में स्ट्रीम करना चाहें तो इस वीडियो को देख के OBS को सेटअप कर सकते हैं। और हाँ, मेरा एक दूस, दूसरा चैनल है हाउ टू, उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसको भी आप सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसके बाद की जो इन गेम की जितनी भी सेटअप है ना इन गेम की, कि आपको अलर्ट कैसे डालना है, सब्सक्राइबर अलर्ट कैसे कैसे डालना है, आपको सब्सक्राइबर गोल कैसे सेट करना है, वो सब वीडियो आपको उस चैनल पे मिलेंगे। तो उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बहुत जल्द वो भी वीडियो आपको सब्सक्राइबर अलर्ट वाला, सब्सक्राइबर गोल वाला वीडियोज़ आपको छोटा छोटा क्लिप आपको उस चैनल पे मिल जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं एक और ऐसे मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।